नमस्कार, Sonali's Roof Garden में आप सभी को स्वागत है। ये Lotus का नाम है सत्ता बैंकॉट। ये बहुत खूबसूरत एक Lotus है। इसको कैसे छोटे गमला में हम लगा सकते हैं, कैसे इसका देखभाल किया जाता है, सभी इस वीडियो में है। ये वीडियो आप पूरा देखते रहे। ये कमल के पौधे हमने रानार से ग्रो किया था। रानार मतलब है कमल के जो जड़ है उधर से जो नया पौधे निकलने का जो रूट निकलता है उसे ही हम रानार कहते हैं। ये एक बहुत अच्छी हेल्दी रानार है। इसे हम ऑनलाइन खरीदा था। हम इसे जब पैकेट से पहले खोला था तो डायरेक्ट हम नहीं लगाया, हम कुछ ही घंटों पानी में भिगा के रखा था और 10 दिन पहले हम गमला में मिट्टी तैयार करके रखे थे। 10 दिन पहले मिट्टी तैयार करके रखने से पौधे अच्छे ग्रो करते हैं। ये मिट्टी में हमने दिया है 25% गोबर की खाद और 75% मिट्टी। अभी इस रानर को धीरे-धीरे मिट्टी के नीचे ढक देना है। सिर्फ पत्ते को मिट्टी के ऊपर रखना है। अभी इसके ऊपर पानी डालना है। जब तक ये टेंटल पानी में डूब ना जाए तब तक पानी डालना है। पानी डालना है सिर्फ हाथों के ऊपर। डायरेक्ट पानी डालने से जड़ बाहर निकल आ सकता है। अभी इसमें हम रखा है थोड़ा एजोला और वाटर लेटूस, वाटर कैबेज भी हम इसको बोल सकते हैं। कुछ ही दिनों में ये पौधे धीरे-धीरे बड़ा हो रहा है। अब इसमें नया कोली भी आ गया है। या भी ये डेढ़ महीना के है। रानर से ग्रो करने के लिए थोड़ा वक्त लगता है Lotus आने में। ये कमल के पौधे बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है। एक के बाद एक कली आ रहा है। हमें इसमें 15 दिन अंतर खाद डालते हैं। हम ऑर्गेनिक खाद डालते हैं। सत्ता बैंकॉट कमल की कली बहुत ही खूबसूरत होती है। इसका फूल जितना सुंदर है कली भी उतना ही सुंदर है।
इसके पत्ते थोड़ा ऊपर हाइट में आ गया है। जब पौधे मैच्योरिटी में आता है तब इसका हाइट ऊंचा हो जाते हैं। ये पुराना पत्ते हैं। ये गमला दस इंची का है। हम इसमें पंद्रह दिन बाद बाद ये खाद डालते रहते हैं। हम इसमें गोबर के एक चम्मच करके दो चम्मच गोबर की खाद एक पेपर में डालकर दो से ढाई इंची गहरे में पानी के नीचे मिट्टी के अंदर हम इसमें गाड़ दिए हैं। ये फूल एक दो दिन में खिलने वाला है। अभी फूल खिल भी गया है। बहुत ही खूबसूरत ये सत्ता बैंकॉट Lotus थोड़ा सा केयर करने से बहुत फूल देते रहते हैं। ये पत्ता जो अच्छे होते हैं उसके ऊपर पानी नहीं ठहरते हैं। पत्ते जब पुराने होते हैं तब उसको काट कर फेंकना चाहिए, इसमें पौधे अच्छे रहते हैं। ये गमला ज़्यादा हाइट का नहीं है, गहरा एक फीट का है और चौड़ा में डेढ़ फीट है। बहुत ही छोटे गमला में यह सत्ता बैंकॉट हम घर में ही ग्रो कर सकते हैं। ये फूल अगस्त में पहली बार खिला है। जब तक ठंड नहीं आता है तब तक ये फूल देते ही रहेगा। ये सत्ता बैंकॉट कमल गार्डन में खिलने से गार्डन का शोभा बहुत ही बढ़ गया है। बहुत ही खूबसूरत ये सत्ता बैंकॉट Lotus जब पहली बार फूल खिलने का जो वक्त होता है उस टाइम पौधे अच्छी तरह से मैच्योरिटी नहीं होने की वजह से कभी-कभी कली खुद खिल नहीं पाते। उस टाइम हम थोड़ा सा उसको खिला देते तो बाद में जब उसका मैच्योरिटी आ जाता है तब वो खुद ही खिल सकते हैं। पहले एक और दो कली हमको अपना हाथ से खिलाना पड़ता है। ये फूल का मैच्योरिटी आ गया है, ये अब खुद ही खिल सकते हैं। कमल के फूल खिलने के बाद इसके जो पंखुड़ियाँ है ये पत्ते के ऊपर आके गिरे हैं।
ये पंखुड़िया और ये वाटर कैबेज, इसको बीच-बीच में क्लीन करना चाहिए। ज़्यादा वाटर कैबेज पत्ते के ऊपर आ जाएगा तो पत्ते येलो होकर ख़राब हो सकते हैं, इसलिए इसको हटा के गमले को क्लीन करना आवश्यकता है। इससे फूल अच्छा आएगा और पत्ते भी अच्छे रहेगा। बहुत ही खूबसूरत ये सत्ता बैंकॉट कमल, हर पत्ते के नीचे नीचे एक कलियाँ रखा है। ये कली लगातार खिल रहा है। कैसे लगे हमारी ये सत्ता बैंकॉट Lotus, जरूर कमेंट्स करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। फिर मिलेंगे नए कोई वीडियो के साथ, तब तक चलते हैं, धन्यवाद।